हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं खैरुल्लाह और आप देख रहे हैं GDSePost। तो ये वीडियो फ्रेशर GDS के लिए है। अगर आप एग्जिस्टिंग GDS है और आपको चार घंटे का TRCA अभी भी मिलता है तो भी ये वीडियो आपको बहुत ही काम आने वाला है। तो अगर आपका TRCA आप चार घंटे से पाँच घंटे में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो ये वीडियो देखते रहिए। हाँ दोस्तों, हम बात करेंगे GDS का वर्किंग आवर को लेकर। दोस्तों वर्किंग आवर जो होते हैं अभी जो है GDS को सिर्फ चार घंटे और पाँच घंटे का TRCA मिलते हैं। तो चार घंटे का TRCA जो होते हैं असिस्टेंट बीपीएम के लिए होते हैं दस हज़ार और बीपीएम के लिए होते हैं बारह हज़ार। और पाँच घंटे का जो TRCA होता है असिस्टेंट बीपीएम के लिए बारह हज़ार और बीपीएम के लिए जो है चौदह हज़ार पाँच सौ। दोस्तों अगर आप एग्जिस्टिंग GDS है और आपको अभी भी चार घंटे का TRCA मिलते हैं तो आपको एप्लीकेशन करना होगा आपको अपना कंसर्न एसडीआईपी को, और उसी के थ्रू जो है ये आपका चार घंटे का TRCA पाँच घंटे में कन्वर्ट हो सकते हैं। तो आपको अपना ऑफिस रिव्यू के लिए उनको एप्लीकेशन करना होगा। जब आपका ईयरली इंस्पेक्शन होगा उस इंस्पेक्शन में आपका जो I R report है उसमें भी आपको अपना ऑफिस का जो ड्यूटी है वो मेंशन रहता है। अगर वहाँ पे पाँच घंटे का मेंशन रहता है तो उसको रेफर करके आप जो है एसडीआईपी को चिट्ठी लिख सकते हो, और वो अगर ये अप्रूव करते हैं तो जो है चार घंटे का TRCA आपको पाँच घंटे में आप कन्वर्ट कर सकते हो। तो अगर आप फ्रेशर GDS हो और कुछ ही देर में मतलब कि किसी रिक्रूटमेंट के बाद आप इस पोस्टल डिपार्टमेंट या GDS ज्वाइन करेंगे तो पहले जो है आपको चार घंटे का TRCA मिलेगा। तो पाँच घंटे का TRCA पाने के लिए आपको मिनिमम जो है वन ईयर सर्विस आपको देना होगा, आप जिस भी पोस्ट में जिस भी पोस्ट में ज्वाइन करेंगे उस पोस्ट में। और उसके बाद एक साल होने के बाद आपको भी ऑफिस रिव्यू के लिए अप्लाई करना होगा एसडीआईपी को। और अगर आपका ऑफिस का जो I R report है उसमें अगर आपका ऑफिस का वर्किंग आवर पाँच घंटे मेंशन रहता है तो उसको भी आप रेफर कर सकते हो, मतलब रेफर करके रेफरेंस नंबर देके आप जो है एसडीआईपी को चिट्ठी लिख सकते हो। बीपीएम के लिए ये चिट्ठी लिखना होगा एसपी को थ्रू एसडीआईपी, और अगर आप असिस्टेंट बीपीएम हो तो आपको लिखना होगा एसडीआईपी को। दोस्तों वो जब ऑफिस रिव्यू करेंगे उसके बाद ही जो है आपका चार घंटे का TRCA पाँच घंटे में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसमें फ़ायदा आपको बहुत ही होगा क्योंकि आपका जो बेसिक है बहुत बेसिक में बहुत बड़ा एक फ़र्क आएगा। अगर बेसिक में फ़र्क आएगा तो उसके ऊपर इंक्रीमेंट इंक्रीमेंट का बात है और उसके ऊपर डीए का बात है। तो अगर अभी भी आपको चार घंटे का ही TRCA मिलते हैं तो अभी जो है इस वीडियो देखने के बाद ही आप एप्लीकेशन कर दीजिए, ताकि नेक्स्ट टाइम जब अपना ऑफिस का इंस्पेक्शन हो उस टाइम ही जो है आपका वर्किंग आवर का भी रिवीजन हो जाए।
और मुझे उम्मीद है कि ये इंफॉर्मेशन Fresher GDS के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, अभी कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे। और अगर आप आपने हमारे चैनल में नया है और अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसे ही GDS रिलेटेड इन्फॉर्मेशन से आप अप टू डेट रह सकें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए। खुदा।